हेलो दोस्तों बहुत सो फिनेशेयर बजार में आपका एक बाद फ्रिशस्वागत है आज इस पर्टिकुलर वीडियो से इलेटिड बाते करने वाले तमनेल में अपने सुने लिया होगा एक ऐसी कंपनी है जिसने आपको अच्छा खासा जिसे गयाता है अच्छा खासा आपक से रुक्वेश्ट करना चाहूंगा कि आप हमारी चैनल बहुत साथ जोड़िये हमारी चैनल को सज़स्ट करिए ताकि हमारी एक फैमिली क्रियेट हो सके और हम एक दूसरे का हाथ पकड़के आगे बढ़ते बढ़ सके एस वेले नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दो लिं यहां पर क्लिक करें फ्री में आपका एकाउंट ओपन हो जाएगा कोई भी चार्ज देने की जरुवत नहीं पड़ेगी एक और लिंक है यहां पर क्लिक करेंगा तो श्रीट आपकी का युद्या मंदिर बन रहा है उसके लिए जाद जादा दान दे ओके अपने इच्छा प्याद पान पज़ेटव जहां पर मार्केट गई गिरि लगभर 07 पर संट यहां पर जम게ं लावब यहां पर देखते तो यहां पर ऑप breaths से जंप हमें हर दिशान में देखने को मिल रहा है इसके इसके लाव बर 5 पर देखते तो अच्छे साफ 13 रुपे की val क्यne만 था नंघ सिलने के चलती कि लग बहुंद ise क्यों P हाई तो हम ढ़ते हैं रहा सब्डेगदा हो इसे चार्ट किया जाता है एक भी लोगान पर रहें सब्सक्राइब रहा बहुत हैं यहांपर और देख सकते हैं と चाठ पेटर्न है तो एसी ही company में district कि जाता है जो कि जिसका चाठ पेटर्न हमेशा उपर की तरफ में जाता हुआ दिखाई देता है और इसमें कुछ ऑग् a बात करें तो देखी घिरावट करता है यहाँए या पर देखा Hybrid 52 वीग लो की बात करें तो यहां पर एक अपरयल को कि च्छेज़ार 2400 रुपे का शेयर आ गया था और बात करें यहां पर अपर अपर मार्च में भी यह ज्यादा तूटा नहीं है यहां पर देख रहा है अगर यह पर देखा जाया हम यहां पर देख लेते एक साल की तो यहां पर अप्रेल देख लिए यह शेयर मुझे ज्यादा तूटता हुआ भी नजर नहीं आया यहां पर अगर बात करें देखिए यहां पर यह बस 7500 के आज पर चल रहा था और 6000 मतलब यह कंपनी का शेयर भी ज्यादा ने तूटा यहां पर 60 और 50% तक शेयर कंपनी तू बात करें तो देखिए 77% की डिलीवरी उठाई कई है जो की काफी बहतरीन बात है और यहां पर बात करें जिस चीज से लिटर तो देखिए डिविडेंट यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर डिविडेंट कंपनी ने दिया है जो मैं आपको बतारा है 240 प्लस में 125 अगर आव다면 देखिए 18 में तो देखिए 50 było का 18 डूपीऩ का फिर 19 में देखिए 66 रूपीज का और 2020 में देखिए नहिए अर तू 43 पलस 106 जब लगते 333 रूपए के डिविडेंट यहां पर दे दिया कंपनी ने और यहां पर बात करें तो अब ही, तो 365 डिवियलन तो कंपनी profit के वही company आपको अच्छी खासी dividend देता हुआ मिलेगा और company इस तरीकी का dividend देख रही है तो आप सखुश हो सकते है कि यह company की value क्या होगी और कोई भी share इनका गिर्वी नहीं है प्रमोटर के पास अच्छी खासे 60% के यहाँ पर share भी नजर आ रहे है और बात करें तो बोनस की तो company ने एक बार बोनस भी 1994 में दिया है split की बात करें तो 100 रुपीज की phase value अभी 10 रुपे की phase value पर हमें नजर आ रहा है तो सब कुछ अच्छा नजर आ रहा है तो company कौन सी है तो देख लेते हैं देखें का नाम है और 1956 के लगबक से यह company हमें मार्केट में नजर आती है और अगर बात करें यहाँ पर देख लिए यह फार्मा लिमिटेड फार्मा कंपनी है यह और इंडिया की made in इंडिया products distribution in इंडिया and export to many developed and developing countries तो इंडिया की ही company है और भार भी बहुत सारी का मतलब यह यह company अपना existence रखती है यहाँ पर आप देख सकते हैं अफरीका ताइबान ओके यूएस वगरा हर जगे इस company का यहाँ पर अच्छे का से यहाँ पर बिजनस हमें नजर आता है और प्रिजन्स की भी अगर बात करें यहाँ आप देख सकते हैं company क्या क्या बनाती है तो देखें यहाँ पर diabetes, cardiology, central nervous system तो यहाँ पर काफी सारी चीज़ों में company expertise भी कह सकते हैं company इस तरीके के products बनाती है तो इस company को नजर अंदाज करना बहुत बुरा होगा अगर इस तरीके की company को हम नजर अंदाज करते हैं तो इसके अगर financials की बात कर लेते हैं तो देखिए market cap, mid cap company है, mid cap company में गिरना और बढ़ना हमेशा बताता हूँ risk reward ratio equally ही होता है लगबल लगबल गिरती है तो भी तेज़ी से गिरती है जो कि आप यहाँ पर देख सकते है वनमंत के चार्ट पेटर में देखिए गिरी थी अच्छी खासी level पर गिरी थी बटो इसक इसको ध्यान में रखे ही invest करें बाकी debt to equity ratio की बात करें तो देखिए ना के बराबर है और intrinsic value इसकी है 8,7781 मतला अब 8780 का share है जिसका current price क्या चल रहा है current price चल रहा है 8,000 तो अपने intrinsic value के नीचे चल रही है और वर्ण बफेस आप क्या कहते है वो ही कहते है कि जिस company का intrinsic value से invest करना चाहिए तो ऐसी company आपको मिल रही है जो intrinsic value के नीचे चल रही है तो ऐसी company में invest करना आपको फायदे का ही सौधा मिलेगा ROCE की बात करें 31 का ROCE ओके अच्छा खासा ROCE आपको यह company दे रही है अब इसके business की बात कर लेते हैं यहां पर आप देख सकते है 618 क्रोड रुप करें यहां पर net profit है ओके और बात करें यहां पर yearly basis पर तो 2009 में 9,914 क्रोड रुपे की sales ती जो की अब भी लगवए 3000 क्रोड रुपे की sales के आसपास यहां पर आती ही मिल गई है operating profit की बात करें 92 क्रोड रुपीज का profit हुआ करता था आज से 10 साल पहले और अब भी बात करें त तो 713 क्रोड रुपे का profit जो की consistency से बढ़ते जा रहा है यहां पर देख रहें आप तो यहां पर profit भी बढ़ता जा रहा है यहां पर net profit भी देखें वो भी continuous बढ़ता जा रहा है कोई भी ऐसा साल नहीं है जिसमें घटता हुआ नजर आए continuous हर साल बढ़ता हुआ नजर आ रह जो कि इस company के लिए मुझे नहीं लगता कुछ जादा बड़ी बात होगी अगर हम बात करें यहां पर cash equivalent की तो यहां पर देख लेते हैं तो cash equivalent 1200 क्रोड रुपे का cash भी इस company के पास है और क्या चाहिए cash flow positive है ROCE काफी अच्छी है और ROCE की बात करें तो देखिए अगर पिछल है ना जो अच्छा कासा बढ़ता रहे प्रोमोटर्स की बात करें तो प्रोमोटर्स के 60% की holding है FI 11% की holding रखते हैं 17% की और public की बात करें तो 10% की holding यहां पर public नजर आती है public में आप देख सकते हैं पहले तो HDFC बजाज इलाइंस इनके पास भी अच्छे-खासी holding थी तो ऐस इसी कंपनी में हमें इनवेस्ट करना होता है और कौन से कंपनी है तो इस कंपनी को नाम ध्यान देदीजिए Sunfoys कंपनी का नाम है तो यहां पर आप देख सकते हैं कितने 200 65 रुपे के आसपास का यहां पर डिविडेंट दिया है कंपनी ने 365 का सौरी और बात करें यहां पर इनवेस्ट करना है डिविडेंट का फायदा लेना है तो आप 18 या उससे पहले खरी दिएगा एस बेल एस एक और बात पताना चाहता हूं कि डिविडेंट बाइबेक बोनस और के स्प्लिट ऐसी नीउस को देखते हुए कभी भी कंपनी इनवेस्ट नहीं करना चाहिए कुंसी कंपनी है यहां पर देख लेते बिटैनिया बिटैनिया इंडश्टी ने 62 रूपीज का यहां पर डिविडेंट एनाउंस किया है और यह इसका इंट्रिम डिविडेंट की बात करें तो आठ अप्रेल है तो मतलब साथ तारीक है साथ तारीक से पहले जिसके पास शे अपर नाउन एगा और बात करें यहां ₹ कि có इंट यहां पर देख लेंते हैर अमें आपकी बात करे यह श्क्याइब लगभग 3300 कि आससपस A रता हुआ हमने दिखाई दिया था और मैंने आपको recommend किया था कि इस share को खरी दिये, मैं अपनी वीडियो मिलेगी तो मैं उपर डाल दूँगा, आपको आई बटन पर देख लीजिएगा, okay, 3300 रुपे पर आपस यह share आया था, आपको बताया था, और उसके बाद यहां पर देख सकते हैं, price में लगवा, रिजल्ट आएंगे, तो यह 8800, 8400 रुपीज तक यह share जाता हुगा, मुझे साफ दिखाई दे रहा है, तो इसमें आप invest करके चल सकते हैं, बाकि यह risk reward ratio भी काफी favorable है, as well as बात की जाए, Britannia की, तो हम यहाँ पर Britannia को भी एक बार देख लेते हैं, यहाँ पर आप देख लीजिए Britannia, तो Britannia देख, जो मुझे लग रहा है न, Britannia अपने last time का high इस बार टोड़ता हुआ नजर आएगा, क्योंकि lockdown हो गया है, और lockdown कुछ places में हुआ है, तो इस company को सीधा फायदा होता हुआ नजर आएगा, जिसके ओपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, तो हम उस पर अलग से बात करेंगे, बाकि अप इस company को भी Britannia क को भी खरीद के चल सकते हैं, बाकि कोई recommendation नहीं है, simply आपको बताना चाता हूँ, यह आप buying, selling की कोई recommendation है, अपने financial advisor से help लीजिए, अपनी खुद की study करिए, उसके बाद ही आप इस company में निवेश करिए, ओके अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो like, comment, share करिएगा, as well as हमार चैनल, बहुत सब्सक्काइब करें, share करें family fans के साथ, और जाद जाद लोगों तक फैल आई है, ताकि इस तरह की वीडियो अँने भी मिलती रहे, आप लोगों को मिले, और अकिले पैसे कमाने में कोई मज़ा नहीं है, जब दूसरों को भी अपने साथ include करोगे, और साथ मि के काम करोगे, तो definitely आपका पैसा और ज्यादा बढ़ता होगा नजर आएगा, तो thank you so much, God bless.